नमस्कार दोस्तों, आप सभी का टेस्टबुक सुपर कोचिंग प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। ओके, सो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि UGC NET June 2024 के नोटिफिकेशन आ चुका है और साथ-साथ उस नोटिफिकेशन में एग्जाम डेट का भी जिक्र किया गया है, जहां पर लिखा गया है कि 16 जून को यूजीसी नेट का एग्जामिनेशन होगा। UGC NET June 2024 का एग्जामिनेशन जो है 16 तारीख को निश्चित किया गया है by the UGC NET NTA agency. Okay, अब इसमें सबसे बड़ी समस्या, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि on the sixteen of June, on the same date UPSC prelims examination also also going to be conducted. Okay, तो यूपीएससी का प्रीलिम्स का एग्जामिनेशन जो है वो भी 16 जून को ही निश्चित किया गया है बाय यूपीएससी। ओके, और इस स्थिति में ये दोनों डेट्स क्लैश हो रही हैं। यूजीसी ने पहले ही ये इंफॉर्मेशन दे दी थी, डेट्स ऑलरेडी फाइनलाइज थी यूजीसी की तरफ से, और उसके बावजूद भी NTA जो एजेंसी है या फिर बोल सकते हैं यूजीसी ने बिना इन चीजों को ध्यान में रखे हुए, बिना ये ध्यान में रखे हुए कि एक बड़ा राष्ट्रीय स्तर का एग्जामिनेशन ऑलरेडी उस तारीख को हो रहा, उसी दिन जो है यूजीसी का एग्जामिनेशन भी डिक्लेयर कर दिया as per the notification. Okay, तो अब आवश्यकता है कि हमको इसके खिलाफ लड़ना पड़ेगा, उनको आवाज उठानी पड़ेगी और एक हल्ला बोलना पड़ेगा किसके खिलाफ, यूजीसी और NTA के खिलाफ, कि इस डेट को चेंज किया जाए, otherwise it is going to be a big problem for a lot of students those who are preparing for this examination. Okay, पहली बात तो एग्जाम सेंटर के रिगार्डिंग प्रॉब्लम भी रहेगी, और सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि बहुत सारे स्टूडेंट जो कि यूजीसी और बेसिकली यूपीएससी दोनों ही एग्जामिनेशन को देना चाहते हैं वो नहीं दे पाएंगे, because बोथ बेसिकली लेवल के जो स्टूडेंट्स हैं वो ऑलमोस्ट मास्टर्स लेवल पे, पीजी लेवल पे होते हैं, और अगेन कहाँ पे काफी लेवल पे uh, इनके एग्जामिनेशन भी let's say कोइंसाइड करते हैं। Again a lot of UPSC aspirant also are interested in the UGC, and as well as a lot of UP UGC aspirants are also serious about the UPSC examination. Okay, तो दोनों ही स्टूडेंट्स जो है यहाँ से ओवरलैप होते हैं, और इसलिए ये पूरा सबका अधिकार है, बिकॉज अगर राष्ट्रीय स्तर का एग्जामिनेशन है तो सबको मौका मिलना चाहिए अपना एग्जाम देने का, और इसमें कहीं ना कहीं इस प्रकार का डिसीजन जो है 16 जून का जो कि यूजीसी ने रखा है वो गलत है, तो उसके खिलाफ हमको लड़ना पड़ेगा। और उसीलिए ये एक मुहिम जो है मैं अपनी तरफ से चलाना प्रयास कर रहा हूं। आप सभी से मुझे उम्मीद है कि आप लोग जो लोग चाहते हैं कि इस डेट में परिवर्तन हो जिससे यूपीएससी के आ, के साथ क्लैश ना हो डेट, वो सभी इसमें साथ जुड़ सकते हैं। आ, सबसे इंपॉर्टेंट कुछ इंफॉर्मेशन जिसके लिए हमको जो प्रयास करना पड़ेगा, पहली बात तो आप सभी को पता है कि जैसे कि जो हमारे यूजीसी के चेयरमैन है वो सबसे ज्यादा एक्टिव जो है मेरे हिसाब से ट्विटर ट्विटर पे ही रहते हैं, ठीक है, उसके अलावा ज्यादा एक्टिविटी उनकी दिखती नहीं। ट्विटर पे सबसे ज्यादा एक्टिविटी है, तो ट्विटर पे उनके अकाउंट पे जाके जहां जहां मिले वहां पे मैसेज डालिए आप। ओके, एक हैशटैग भी मैंने यहाँ पे बना दिया है जिसको आप फॉलो कर सकते हैं। सो हैशटैग है change net exam date. Okay, hashtag change exam net exam date. इसके अलावा कुछ सपोर्ट नंबर भी मैंने आपको बता दे रहा हूँ। This is the support number जिसपे आप यूजीसी को से या फिर बोल सकते हैं यूजीसी नेट के लिए सपोर्ट, यूजीसी नेट के स्टूडेंट्स के लिए सपोर्ट नंबर है। फाइन, तो यहाँ पे नंबर्स अवेलेबल है, और साथ साथ this is the email ID. Okay, इस ईमेल आईडी पे जितना हो सके दम भर के मेल्स भेजिए कि एग्जाम डेट चेंज होनी चाहिए। ओके, सो हमको हर स्तर पर, ठीक है, भले वो ट्विटर हो, ईमेल हो, कॉन्टेक्ट हो, हर जगह। Okay, and even as per the notification. Okay, notification में यह भी लिखा है कि क्वेरी रिड्रेसल सिस्टम भी है।
<coughs> NTA का खुद का। सो NTA की वेबसाइट पे जाके भी आप इस क्वेरी रिड्रेसल सिस्टम पर भी अपना इशू रेज कर सकते हैं। वैसे मेरे हिसाब से मेल लिखने से, कॉल लगाने से बार बार, और साथ साथ एक हैशटैग चला दीजिए changenetexamdate, कहां पे आपके ट्विटर के ऊपर, जितना हो सके जहां पे भी, ठीक है, NTA का ऑफिशियल पेज हो, यूजीसी का ऑफिशियल पेज हो, चेयरमैन साहब का ऑफिशियल पेज हो, जो हो, सब जगह बार बार रिट्वीट करते जाइए hashtag change the exam date. 16 june exam का डेट नहीं होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, खत्म काम, जिससे सभी को अवसर मिल सके। और सबसे इंपॉर्टेंट बात इसमें और चीज मैं आपको बताता हूं, इसके अलावा यूजीसी का भी एक पेज है, ठीक है, जिसका नाम है <coughs> ई समाधान। <coughs> This is also grievance redressal, okay. So e Samadhan UGC पे भी आप जा सकते हैं। सो आप सिंपल टाइप करेंगे ई समाधान यूजीसी, तो ये <coughs> ई समाधान <coughs> यूजीसी पेज पे भी जो है आपके पास जो है अपनी क्वेरी रेस करने का ऑप्शन है। यहाँ पे मल्टीपल ऑप्शंस अवेलेबल है, सो इस पे भी ट्राई कर सकते हैं। वैसे मेरे हिसाब से ट्विटर पे कर देंगे तो ट्विटर पे भी <coughs> काफी एक्टिव वो रहते हैं, तो अभी हमको प्रयास करना पड़ेगा जितना जल्दी हो सके, बिकॉज इससे क्लियरिटी रहेगी और आप लोग एप्लीकेशन फॉर्म भर पाएंगे, बिकॉज सिर्फ 20 दिन का दिन वक्त दिया गया है फॉर्म भरने के लिए। और अगर जल्दी से जल्दी ये डेट्स का क्लियरिटी नहीं रही तो you will always be confuse कि हम फॉर्म भरें कि नहीं भरें, बिकॉज अभी सबसे बड़ी समस्या ये हो रही है कि आधे से ज्यादा स्टूडेंट्स ये परेशान है कि हम फॉर्म भरें कि नहीं भरें, हमारा एग्जाम क्लैश तो नहीं, बिकॉज यूपीएससी का जो काम है वो जॉब वाला एग्जामिनेशन है और ये जो है क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन, तो वहां पे कहीं ना कहीं स्टूडेंट जो है लॉस में जा रहे हैं। तो इसलिए इसको हमको जल्दी से जल्दी चेंज करवाना है, जितना ज्यादा हो सके दबाव बनाना है यूजीसी के ऊपर, NTA के ऊपर। फाइन, तो ये कुछ चीजें मैंने अपनी तरफ से मुहिम चलाई है, आप लोग भी प्रयास कीजिए, इसमें जितना ज्यादा हो सके जुड़िएगा। एंड बाकी इसके अलावा पढ़ाई तो हमको करनी ही करनी है। अच्छा, one more important information for further regarding कि आगे हम क्या कर रहे होंगे इस एग्जाम डेट के चेंज के रिगार्डिंग, तो आप लोग जो है टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, Pradyumn sir underscore testbook, जहां पे रेगुलरली आपको अपडेट्स देते रहेंगे कि what are the future course of action that we need to follow. Okay, so क्या आगे करना है, क्या नहीं करना है, uh, किस प्रकार से दबाव बनाना है, तो वो सब जो चीजें हैं आपको यहाँ पे टेलीग्राम ग्रुप पे मिलते रहेंगे, तो टेलीग्राम ग्रुप पे जुड़े रहिएगा। और साथ साथ आपका जो जेआरएफ बूस्टर है कोर्स, उसके साथ जो है प्रिपरेशन भी कंटिन्यू रखिए, ठीक है। प्रिपरेशन में बिल्कुल भी ढील नहीं करनी है, अपने साथ हुए नाइंसाफी के लिए लड़ना है, परंतु पढ़ाई के साथ कॉम्प्रोमाइज नहीं करना। तो इसलिए जेआरएफ बूस्टर कोर्स में भी पेपर वन पेपर टू के बूस्टर्स स्टार्ट हो चुके हैं ऑलरेडी, तो उनको भी रेगुलरली फॉलो कीजिए। और साथ साथ आपके जो भी क्लासेस हो रही है, फ्री क्लासेस हो रही है टेस्टबुक ऐप पर, यूट्यूब सेशंस हो रहे हैं, वो सब जो है अच्छे से फॉलो करते रहिए, ठीक है। सो लड़ेंगे, एक हल्ला बोल है यूजीसी के गलत डेट डिसाइड करने के ऊपर। आप सभी से पूरी उम्मीद है कि आप दम भर का समर्थन करेंगे और साथ साथ जितना भी हो सके वेबसाइट पे ईमेल करेंगे, कॉल कॉल करके बार बार उनको परेशान करेंगे और साथ साथ ट्विटर पे तो बिल्कुल आग लगा ही देंगे, ठीक है। थैंक यू दोस्तों। सो प्लीज इस मुहिम में जुड़िए जरूर, ठीक है। Thank you so much.